इस क्लास आज हमारा जो फिजिक्स का टॉपिक है measurement of length using the measuring tape. आप measuring tape is a ruler made up of some flexible material. जो भी आपकी मेजरिंग टेप होती है वो किसी फ्लेक्सिबल मटेरियल के द्वारा बनी होती है। फ्लेक्सिबल के आप उसे मोड़ सकते हो। जनरली किसी कपड़े की बनी होती है, प्लास्टिक की बनी होती है या फिर फाइबर ग्लास या मेटल स्ट्रिप की बनी होती है। ये वाली आपने देखी होगी, ठीक है। मेजरिंग टेप नहीं तो फिर ऐसे देखा, पंजाबी में फीता बोलते हैं इसे। ऑन वन साइड, एक साइड पे क्या होता था, tape has marking in centimetre, एक एक साइड पे सेंटीमीटर और मिलीमीटर्स में मार्किंग होती है, देख लेना अच्छे से। दूसरी साइड पे कौन सी मार्किंग होती है, फुट या फिर इंच में गिवन होता है, ठीक है। एक साइड पे इतने मीटर हैं, इतने इतने मिलीमीटर हैं, ठीक है। दूसरी साइड पे फुट या फिर इंचेस में गिवन होता है ना। Measuring tape being one being made up of flexible material, flexible material से बनी होती है ताकि हम uh, इसे ईजिली अपनी पॉकेट में या फिर अपने टूल बैग में कैरी कर सकते हैं, ईजिली कैरी कर सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह लेकर जा सकते हैं, ठीक है। Measuring tape of different length, अलग अलग लेंथ की होती है, जैसे कोई दैट कोई होती है वन मीटर की, कोई फाइव मीटर की, टेन मीटर की, फिफ्टी मीटर की, ठीक है। The techniques use to measure, technique इसकी सेम ही है जैसे कि हमने देखा था स्केल से आप कैसे मेज़र करते हो, ठीक है। The tape is spread along the give, जो भी टेप है उसको जो भी आपके पास गिवन लेंथ है उसके अलोंग क्या कर देना आपने, फैला देना। दोनों एंड्स को आपने क्या करना, रीड करना है। डिफरेंस जो भी उन दोनों रीडिंग्स में, ठीक है, दोनों पॉइंट्स का आपने क्या करना है, रीड करना, और जो भी उस पॉइंट्स के बीच की, ठीक है, रीडिंग्स होगी उनको आपने क्या कर लेना, मेज़र कर लेना। फॉर एग्जांपल कि आपने जैसे टेलर्स वगैरह मेज़र करते हैं ना, तो एक इंच के पास अपना हाथ रख के वो दूसरे तक मेज़र करते हैं कितनी आपकी लेंथ है, ठीक है। अगर कोई इंजीनियरिंग वगैरह भी, इंजीनियर वगैरह भी मेज़र करते हैं कंस्ट्रक्शन के काम के लिए, तो हमने उस मेजरिंग स्केल में ये देखा था कि जो भी आपकी चीज़ है उसके लॉन्ग ही आपको उसको इसके रखना है मेजरिंग टेप को। दूसरा, दोनों पॉइंट्स आपने अच्छे से नोट करने हैं। तीसरा कि अगर आपका जो भी है मेजरिंग टेप उसकी एक साइड ख़राब है तो जिस साइड से आप स्टार्ट कर रहे हो, स्टार्टिंग पॉइंट फॉर एग्जांपल आपका टू मीटर है, एंड पॉइंट आपका फाइव मीटर है, तो आपकी टोटल जो भी मेजरमेंट क्या होएगी, फाइव माइनस टू थ्री के इक्वल आ जाएगी। मतलब वो चीज़ आपकी कितने इक्वल होगी, थ्री मीटर के। जैसे हाइट ऑफ अ सात्विक, सात्विक की हाइट कितनी है, वन पॉइंट फाइव, आपने उसकी हाइट फीट्स में और इंचेस में निकालनी है। यहाँ पे आपको एक मीटर बताया हुआ है किसके इक्वल है, ठीक है। तो हाइट लिख लो, हाइट ऑफ सात्विक फीट्स में निकालनी है तो एक मीटर में गिवन है, मीटर की प्लेस पे आप क्या लिख सकते हो, one metre, one metre is equal to three point two eight feet, तो फीट लिख लो, फीट्स में आ जाएगी। और फीट से आगे आप इंचेस में कर ही सकते हो ना।
तो आप क्या करोगे, सिंपली उसको इंचेस में कन्वर्ट कर दोगे। ट्वेल्व होते हैं ना, एक फीट में ट्वेल्व इंच होते हैं, तो ट्वेल्व के साथ मल्टीप्लाई कर दो, जो भी आपका ये आंसर आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है मेजरमेंट ऑफ मास। मास क्या होती है, is a measure of the quantity, कोई भी क्वांटिटी मैटर की, ठीक है, जो भी किसी भी ऑब्जेक्ट में होती है। The mass of the object is fix, जो मास होता है किसी भी ऑब्जेक्ट का फिक्स होता है, वो एक जगह से दूसरी जगह चेंज नहीं होता। इसे आप किलोग्राम में मेज़र कर सकते हो, क्विंटल में मेज़र कर सकते हो, मैट्रिक टन में मेज़र कर सकते हो, या फिर छोटे सब मल्टीपल्स में कैसे मेज़र कर सकते हो, ग्राम या मिलीग्राम में।